हेलो दोस्तों आप से भीका स्वागत है जी आई जी वसीम चनल मेंड की साज की इस वीड़ा में हम रेडमी के 55G का उन्बॉक्सिंग करेंगे बैसिकली यह चाइना से बाइक किया हुए 67 वाट का फार्शार 2K डिस्प्लेय अमोलेड वाला देखने को मिल जाता है साधिक हमार सब्सक्राइब करते हैं इसको अन्बॉक्स एंड के इस डबे में हमें क्या चीज़े देखने को मिल जाता है इसके लवागी से हमारा फोन देखने को मिलता है जो कि इस रेडमी के 50 अब देखेंगे जो पुको एफ और वाइब यह आया था ना उसी के जैसा आपको आपको आगे बताएंगे 67 वाट का फार्चर एंड एक टाइप सी के बल देखने को मिल जाता है यहां पर 120 हर्ट का डिस्प्ले देखने को मिल जाता है रिफ्रेस्ट जोगी बहुत भी स्मूतली परफॉर्म कर रहा है एंड यहां पर कोई भी चीटर भी देखने को नहीं मि मिल रहा है अब दोस्ति यहां पर आचूगे हम सेटिंग में एंड की से यहां पर डिस्प्ले देख सकते हैं डवलो क्यू एच्टी प्लस यह रिजोलूशन का सपोर्ट करते हैं इसके हेल्प से आप वीडियो क्वालिटी या ऐसे भी मतलब डिस्प्ले को सार्प कर सकते है एंड क्वालिटी बेटर हो जाती है इसके लाव कि यहां पर यूटूब में वीडियो सपोर्ट की बात कर लिया जाए तो यहां पर कोई भी आपको दिक्कत भी नहीं आएगी बहुत ही सही लगी इसका लगी यहां पर कैमरा की बात कर लिए तो यहां पर इस फोन का सबसे देखने को मिलता है वो कि इस कैमरा यह इसका कैमरा मुझे एवरेज लगा एंड जिस प्रैस में यह लांच वाताल मॉस्ट थर्टी थाओज़न का प्रॉक्स तो उसके हिसाब से कैमरा यह जस्टीफाइब नहीं करता यहां पेक्सल ओगर दिये हैं पीछे और फ्रॉंट मे भर भर के देखने को मिल जाते हैं लाइक ब्लॉग मौद डूवल वीडियो मौद स्लो मौशन और लॉंग इस्पोजर बहुत सारे अप्शन देखने को मिल जाते हैं बट वह यह की इस यहां पे आप मतलब इंडियान स्पेसिफिक यह कैमरा इसको नहीं ऑप्टिमाइज कि हैं तो इतना बेटर आपको रिजल्ट देखने को नहीं मिलेगा विकोज अफ यह चाइनिज वेरियंट इस वाजा से अब दूस्ति यहां में बात करते हैं परफॉर्फॉर्मेंस का कि इसमें कैसा देखने को मिलता है एंड चाइनिज विरेंट में आप वाइस चेंजर और भाइभी कर सकते हैं पैसे पेकर के तो यह थोड़ा अजीब लगा वाई इंडिया में यह फीचर नहीं होता तो काफी साइड लोग यूज करते बाइक करते बट इंडिया में नहीं अब दोस्तियां परफॉर्मेंस के राथ किया जाए तो यहां मिलता है डाइमेंसिटी का आप टी 100 प्रोसेसर जो काफी अच्छा प्रोसेसर एंडिया मतलब फाइब टो है यह और और यहाप जो प्रोसेसर यह मतलब एंडू टू टू भी देखेंगे इसका तो अल्मौ जूस ने गरन एट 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 आय था था ना उसके और प्रोक्स देखने को मिलता है तो क्लियर यह काफी जादा पाउरफुल है एंड एंड टूटू के हिसाब से अगर देखा जाए तो यहां पर नॉर्माली उसमें मुझे यह फॉन बहुत ही कमाल लगा पर्फॉर्मेंस भी बहुत ही साही देता है बट इस यहां पर एक चीज मैंने नोटिस किया कि यह अगर सब्सक्राइब आप इसने प्रफॉर्मेंस के मावले में यह उतना बेटर फिल नहीं होगा मतलब इसमूदनेस मावले में एफ यह अच्छा प्रवाइड करता है मैंने एस लागर भी जैमिश किया बट वही बात है कि यह स्मूथ उतना फिल नहीं होदा और यही सिर्फ एक स्मूदनेस देखने को नहीं मिलता है जो कि इसने में एट सीरीज में देखने को मिलता है कुल मिला गर मैं यही के ना चाहिए प्रफॉर्मेंस यह अच्छा देता है बट अगर आप साइड वाइचा को पेरिजन करेंगे इसने मिलन के प्रोसेसर से तो वहां पर यह पीज रहा जाता है बागी ऐसे नॉर्मल यूज में यह मखन चलता है वहाँ पे कोई भी आपको जीटर देखने को नहीं मिलता है वैसे इस फोन में भी आपको मस्ते रेम और स्ट्रेश सपोर्ट देखने को मिलता है यहां पे सभी चीज़ इसमें परफेक्ट लगी एक्सेप्ट केमरा ओवराल मतलब जिस प्राइस में इसे वाई किया एक यूटुबर से मैंने वाई किया यह नया चाइना से मैं नहीं बाइक है नहीं तो भाई बहुत ज़्यादा पैसे लग जाते अल्मॉस्ट थर्टी थावजर एंड साथ यह थर्टी थावजर में तो क्लियरली मेरे था से बढाइन के लिए और फूर यहीं improved सिरह की बाद केले पर्फोरमस्ट में पड़ाँ कर दो ट से लग čा एंड इसमें और नोटीस का गए मेरास आट 65 स्काइब पीटर और सादीम통ण्वाद्र के लिए तुए थुक्त फ़लने के लिए फैस ऐल की भिए नहीं सब्सक्राइब कर रहा है यहां पर कोई भी जीटर वगरा देखने को नहीं मिल रहा है बट वहीं पर जब मैंने इस फॉर्ण में टेस्ट किया तो वहाँ पर मुझे जीटर ने सब्सक्राइब कर सकते हैं अगले वीडियो में दोस्त